तो दोस्तों यूरो यूएसडी पे तो हम लोग बहुत ज्यादा ट्रेड करते हैं और करें भी क्यों ना, दुनिया का सबसे ज्यादा ट्रेडेड एसेट पेयर है यूरो यूएसडी। और यूरो यूएसडी में आप अगर जो पेयर है उसका वोलेटिलिटी को अगर थोड़ा सा ठीक ठाक समझ लो तो आप आराम से स्कैल्पिंग से अच्छा पैसा बना सकते। लेकिन आप में से बहुत कोई हैं जो लोग मुझे मैसेज किए हो कि सर GBPUSD के बारे में बताइए, GBPUSD का मूड आजकल थोड़ा कम ही समझ में आ रहा है। जी हाँ दोस्तों, मैं भी इस बात से सहमत हूं कि GBPUSD का मूड समझ पाना कभी-कभार मुश्किल नहीं, नामुमकिन हो जाता है। लेकिन आज के इस video में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि GBPUSD में बेसिकली क्या चल रहा है और कैसे मैं GBPUSD मतलब Great Britain pound United States dollar का एनालिसिस मैं कैसे करता हूं, कैसे मैं लॉन्ग टर्म जो ट्रेंड है उसको ब्रेक करके कैसे मैं शॉर्ट टर्म ट्रेड एंट्री लेता हूं, इसके बारे में इस video में बताऊंगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Soumyo Roy और मैं आप सब लोगों का स्वागत करना चाहता हूं मेरे YouTube channel. Channel पे अगर पहला बारी आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल कर देना और बेल नोटिफिकेशन को दबाना बिल्कुल मत भूलना। video में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करता हूं कि video को अभी अगर लाइक कर दोगे तो इससे बढ़िया कुछ हो ही नहीं सकता। और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेकआउट करना मत भूलना, क्योंकि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में छुपा हुआ है आपके लिए खजाना। अभी खोजो आप, खजाना आपके लिए है, खोजना आप ही को है, लेके भी जाओगे आप ही। अगर नहीं मिलता है तो video को पूरा देखिए, video के अंत में मैं बताऊंगा कि खजाना बेसिकली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये brand new trading tutorial video wherein I am going to tell you about Great Britain pound United States dollar. थोड़े देर पहले ही यूएस रिटेल सेल्स का खबर आया है, थोड़ी देर पहले ही, और उसी के ऊपर, उसी के चलते हम लोगों को दिख रहा है यहाँ पे कुछ, आ, मैं आप लोगों को बता दूं, आ, यहाँ पे हम लोगों को दिख रहा है कुछ मूवमेंट, जैसे कि ये मूवमेंट, ये मूवमेंट बेसिकली बना है जब ये न्यूज आ रहा था। अभी आप लोगों को समझ में आ ही रहा है कि क्यों मैं ये बोलता हूं कि कोई भी ब्रेकिंग न्यूज, कोई भी बड़ा इवेंट होने से 45 मिनट पहले और 45 मिनट बाद ट्रेडिंग ना करो तो ही अच्छा है। लेकिन अगर आप स्कैल्पर हो तब आप इसका भरपूर फायदा उठा सकते हो। तो चलिए देखते हैं कि बेसिकली Euro USD, GBP USD, sorry GBP USD का ओवरऑल मिजाज कैसा है ये देखने के लिए पहले तो आपको चार घंटे का जो मूवमेंट है ये आपको समझना पड़ेगा। चार घंटे में GBPUSD में क्या मूवमेंट है दोस्तों, आप लोग देखिए कि GBPUSD एक बहुत टाइम से ऊपर के तरफ जा ही रहा था, थोड़ा बहुत करेक्शन हुआ जो मैं भी आप लोगों को दिखाना चाहता हूं। ये देखिए एक करेक्शन यहां पे हुआ है, छोटा सा एक करेक्शन यहां पे हुआ है, उसके बाद यहां पे कुछ करेक्शन हुआ है, ये है कुछ करेक्शन। और अगर इसको आप ट्रेंड लाइन में लाते हो तो ऐसा एक फॉर्मेशन आपको दिखता है चार घंटे का टाइम फ्रेम में। और चार घंटे का टाइम फ्रेम में जब आप देख रहे हो Great Britain pound United States dollar को, तब आपको यह दिखेगा कि जो market है, market में एकदम प्रॉपर एक डायरेक्शन आपको नहीं दिख रहा है। तो उस डायरेक्शन को समझने के लिए हम लोग चले जाएंगे एक घंटे के चार्ट में। अगर आप एक घंटे का चार्ट देखोगे तब आपको ये दिख रहा है एक घंटे के चार्ट में। एक घंटे के चार्ट में अभी एक काम करते हैं, एक ट्रेंड लाइन लाते हैं, ठीक है। ये रहा ट्रेंड लाइन। इस लाइन को हम लोग बराबर से बैठाएंगे, ठीक है। आप या तो ऐसे रख सकते हो लाइन को, ये रहा, ठीक है। अगर आप ये जो मूवमेंट आप लोगों को दिखा है जहां पे एक मतलब सडन एक डाउन ट्रेंड दिखा था, ये ये जो है, लेकिन ये फेक है बेसिकली। आप लोगों को समझ में आ ही रहा है कि उसके बाद market फिर भी ऊपर गया है और ऊपर छोटा मोटा ऊपर नहीं गया है, मतलब कुछ पिप्स के लिए नहीं गया। यहां पे देखिए प्राइस इस लेवल से शुरू हुआ है 1.05331, मेरा राइट हैंड साइड में देखिए यहां से शुरू हुआ है आपका मूवमेंट इस लेवल से, और प्राइस गया है 1.25113 के आसपास। मतलब अच्छा खासा प्राइस ट्रैवल किया है टुवर्ड्स नॉर्थ, मतलब बुलिश ट्रेंड यहां पे था, ये आप देख ही सकते हो। अभी यहां पे क्या हो सकता है, GBPUSD में पिछले कुछ टाइम से ये दिख रहा है कि market बेसिकली समझ में नहीं आ रहा है, और ये जो जगह है इसको मैं बेसिकली पकड़ता हूं अपवर्ड ट्रेंड market के रूप में। अपवर्ड ट्रेंड market ही ये है जहां पे आपको दिख रहा है कि सेंटिमेंट अभी भी बुलिश है, सेंटिमेंट अभी भी बुलिश है, और हो सकता है, हो सकता है कि ये जो डेली कैंडलस्टिक आप देख रहे हो, ये ग्यारह पांच से लेके यहाँ पे बारह चौदह पंद्रह ये आपको जब दिख रहा है, यहाँ पे एक कैंडलस्टिक, ये जो कैंडलस्टिक है, ये कैंडलस्टिक बहुत किसी को प्रॉब्लम में डाला है। प्रॉब्लम मतलब बहुत कोई ये सोच रहे हैं कि हो सकता है कि ये एक एनगल्फिंग पैटर्न हो और इसके बाद मार्केट ऊपर जाएगा। देखिए, ऐसा सोचने से फायदा नहीं है। अगर मार्केट ऊपर जाएगा तब एटलीस्ट ये जो कैंडलस्टिक है, ये कैंडलस्टिक पूरा कवर होना चाहिए अगला दो दिन में या तो अगला तीन दिन में। इससे ज्यादा आप वेट नहीं कर सकते हो। और अगर ट्रेंड अगर डाउनवर्ड ट्रेंड है, ठीक है, ट्रेंड अगर डाउनवर्ड ट्रेंड है, तब ये जो ग्रीन कैंडलस्टिक है ये पूरा का पूरा ये समेट जाना चाहिए। एक या तो एनगल्फिंग पैटर्न हो या तो कल जो कैंडलस्टिक फॉर्म होगा वो डाउनवर्ड ट्रेंडिंग कैंडल स्टिक हो, जो कि स्टार्ट ही होगा रेड से, तब जाके हम लोगों को पता चलेगा कि मार्केट डाउनवर्ड ट्रेंडिंग है। अगर नहीं है तब मैंने आप लोगों को बता दिया कि ये लेवल, ये जो लेवल है, ये लेवल बेसिकली है आपका, दिखा देता हूं मैं, ये लेवल है 1.26350, 1.26350 के लेवल को अगर आपका ग्रीन कैंडलस्टिक कवर करता है टोटली, तब आप अपवर्ड ट्रेड ओपन करो। मेक श्योर कि आपका जो स्टॉप लॉस हो, स्टॉप लॉस बहुत तगड़ा रहे, क्योंकि हो सकता है मार्केट आगे जाके चेंज हो, क्योंकि एक बहुत मतलब एक ऐसा जगह में मार्केट अभी है जहां पे ऊपर शायद से जा नहीं सकता है, क्योंकि यहां पे एक रेजिस्टेंस है पूरा अच्छा खासा आप लोगों को दिख रहा है कि लेफ्ट हैंड साइड में एसेट का चार्ट का अगर लेफ्ट हैंड साइड में देखोगे तब आपको पता चलेगा कि हिस्टोरिकली चार्ट इस लेवल पे क्या खेल दिखाया था। तो उसी खेल को देखना है, उसको नजरअंदाज नहीं करना है और उस हिसाब से आपको ट्रेड ओपन करना है। और अगर मार्केट बेयरिश है, अगर पुराना जो खेला हम लोगों ने देखा उसी खेला के ऊपर अगर सब कुछ चल रहा है, तब आपका ये जो ग्रीन कैंडलस्टिक है इसको एनगल्फ कर लेना है पूरा का पूरा। इसको एनगल्फिंग एक रेड कैंडलस्टिक आपको बताएगा कि मार्केट बेयरिश है। उसके बाद नया रेड कैंडलस्टिक फॉर्म होगा जहां पे आप सेल पोजीशन ओपन करोगे। माइंड यू कि आपको टाइट स्टॉप लॉस रखना है। ये था मेरा GBPUSD के ऊपर एक छोटा सा विश्लेषण आप लोगों के लिए। अभी देखिए, मैं आप लोगों को पता ही है कि मैं जब फोरेक्स ट्रेड कर रहा हूं तब मैं बहुत ज़्यादा क्या करता हूं, मैं प्राइस एक्शन ट्रेडिंग ज़्यादा पसंद करता हूं, एंड दैट इज़ वाई मैंने प्राइस एक्शन के ऊपर ही पूरा का पूरा अपना जो समझ है, मेरा जो समझ है वो रखने का कोशिश किया। तो आप लोगों को क्या लगता है, आपका ओपिनियन क्या है, वो आप लोग कमेंट में बिल्कुल मुझे बता सकते हो। अभी देखिए एक काम करते हैं, अभी कोशिश करते हैं एक ट्रेड ओपन करने का, देखेंगे कि क्या बेसिकली हो रहा है, ठीक है ना। एक आ, तीन मिनट का एक मैं डाउनवर्ड ट्रेड यहाँ पे ले सकता हूँ, ठीक है ना। ये रहा एक डाउनवर्ड ट्रेड मैंने लिया है टेथर पे, सॉरी GBPUSD पे, और यहाँ पे आप लोग देख रहे हो कि एक रेजिस्टेंस जोन है, एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस जोन है, जो रेजिस्टेंस जोन को हो सकता है अपना एसेट इतना इजीली ब्रेक ना करे बिना बिना कोई हॉरिजॉन्टल लाइन या बिना कोई इंडिकेटर के आप यहाँ पे बता सकते हो कि मार्केट यहाँ पे इस प्राइस को मार्केट ने रिजेक्ट पहले भी किया है और हो सकता है कि मार्केट अभी भी इस प्राइस को रिजेक्ट करे। रिजेक्ट करने का यहाँ पे दो, दो लेवल पे रिजेक्ट हो सकता है। एक है ये लेवल जो कि एक मिनट दिखा देता हूं मैं, एक है ये लेवल, ठीक है, और एक बार एक हॉरिजॉन्टल लाइन लेके आते हैं, और जो दूसरा लेवल होगा वो दूसरा लेवल है अपना, हाँ ये लेवल पे आप ले सकते हो। अगर रिजेक्ट नहीं होता है, अगर ये जो कैंडल स्टिक है, ये कैंडल स्टिक अगर आपको फिर से ऊपर लेके जाता है, रिजेक्ट नहीं होता है, तब हम लोग यहाँ पे DRAGON TRADE लेने का निर्णय ले सकते हैं। और यहाँ पे आप लोग देख रहे हो कि एक मिनट थर्टी सेवन सेकेंड्स का टाइम बचा हुआ है। रिजेक्शन हो रहा है लेकिन उतना तगड़ा भी रिजेक्शन नहीं है, उसीलिए मैं यहाँ पे कुछ अभी तो टिप्पणी नहीं करूंगा। एक हैमर फॉर्म हुआ है, inverted hammer. Now let's wait and watch. एक मिनट सोलह सेकंड का टाइम बचा हुआ है, प्राइस मूव कर रहा है ऊपर के तरफ। इसको हम लोग DRAGON TRADE यहां पे ले सकते हैं, देखते हैं इस लेवल पे रिजेक्ट होता है कि नहीं।
पचास सेकेंड का टाइम बचा हुआ है अपने पास, चौवालीस सेकेंड, दो डॉलर का यहाँ पे, एक डॉलर का यहाँ पे सेल प्राइस है। देखिए ये ट्रेड तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन जो मूवमेंट है इससे आपको, हमें और हम सबको इससे सीखना है कि GBPUSD पे आपको कैसे रिजेक्शंस को हैंडल करना है, क्योंकि अगर आप रिजेक्शन समझ नहीं पाए दोस्तों तो यहाँ पे आपको नुकसान का सामना करना पड़ सकता है, जैसे कि मैं अभी नुकसान का सामना कर रहा हूं। मे बी मे बी मे बी पाँच तीन दो और एक, यहाँ पे नुकसान शायद से मेरे को नहीं हुआ, शायद से मेरे को नहीं हुआ। जो मैंने बोला था कि ये लेवल पे रिजेक्ट हो सकता है, प्राइस ऊपर गया, तीन मिनट के अंदर, दो मिनट के अंदर प्राइस नीचे आया और इसके बाद भी आप लोगों को दिखेगा कि प्राइस नीचे आ रहा है। आप लोग अभी अच्छे से प्राइस को देखिए। तो दोस्तों जो खजाने के बारे में मैं बता रहा था, डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेकआउट करना मत भूलिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों के लिए कुछ मेरा रिकमेंडेड वीडियोस मैंने एनलिस्ट करके रखा है। अगर आप सही में स्टॉक ट्रेडिंग करना चाहते हो, अगर आप सटीक तरीके से आगे बढ़ना चाहते हो, तो ये सब वीडियोस को देखना मत भूलिए। और जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पहला लिंक है, उस लिंक से आप रजिस्टर कर सकते हो। If you are a newbie, if you do not have any trading experience, just register, get your free trading account. And let me also remind you कि अगर आप रजिस्टर करने के एक घंटे के अंदर अंदर डिपॉजिट करते हो, तब आपके लिए ओलिम्प ट्रेड ब्रोकर के तरफ से कुछ बोनस भी आपको मिलता है। Go ahead and check it out for yourself. और, और मैं एक चीज आप लोगों को बताना चाहता हूं कि नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा हर एक सोशल मीडिया अकाउंट्स का लिंक मैंने डाल के रखा है। Please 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 follow only my social media official accounts, not the fake ones out there. और अगर आपका कोई सवाल है, अगर आप कुछ जानना चाहते हो, कुछ वीडियो रिक्वेस्ट करना चाहते हो, if you are looking for a promo code, if you want some help from me, uh, मतलब कुछ आपको समझ में नहीं आ रहा है ट्रेडिंग के ऊपर, कुछ इंडिकेटर्स आपको समझ में नहीं आ रहा है, मेक श्योर कि आप मुझे डायरेक्टली लिखें और मैं आपको जवाब बिल्कुल दूंगा जब मैं फ्री रहूं तो। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, जाने से पहले नीचे एक कमेंट बिल्कुल छोड़ दीजिए। मिलते हैं एक नया ट्यूटोरियल के साथ अगले वीडियो में। आज के लिए इतना ही, मुझे आज्ञा दीजिए। नमस्कार, जय हिंद, भारत माता की जय।